नगर निगम धरमशाला की सुधेर स्थित डंपिंग साइट को लेकर एक बार फिर ग्रामीनों ने विरोत का जंडा बुलंद कर लिया है सुधेर पंचायत के लोगों ने वन निगम के पूर्व उपाध्यक्ष वा कॉंग्रेस प्रवक्ता केवल सिंग पठानिया के नित्रेतों में इस साइट को जल्द स्थानांत्रित करने की मांग को लेकर जलाधीश कांगरा संदीब कुमार को ग्यापन सौंपा गया सुधेर स्थित नगनिगम की डंबिक साइट को जल्द स्थानांत्रित करने की मांग को लेकर जलाधीश कांगरा संदीब कुमार को ग्यापन सौंपा गया इस तरहां ये साफ किया गया है कि यदि जल्द ही इस संबंध में कोई कारवाई ना हुई तो वे सडकों पर उतराएंगे इस तरहां सुधेर वासियों ने प्रशासन के खिलाफ जमकर नारे बाजी भी की वनविकास निगम के पूर्व उपाध्यक्ष केवल सिंग पठानिया ने कहा कि इस संबंध में एक महा पहले ही प्रशासन को ग्यापन सौंपा गया था लेकिन उस पर कोई कारवाई अमल में नहीं लाई गई है मौझूदा समय में डंपिक साइड से आने वाली बद्बू से सुधिडवासी परिशान है उन्हें कहा कि यहां पर कच्रा फैंकने से वातावरण दूशित हो रहा है साथ ही लोगों को भयंकर बिमारियां भी लग रही है कॉंग्रिस प्रवक्ता ने इस मौक्य पर शाहपूर की स्थानिय विधायक और शहरे विकास मंतरी सर्वीन चौधरी को भी निशाने पर लिया उन्हें कहा कि स्थानिय विधाय की इस स्वेवाग की मंत्री है और उन्हें स्वयम लोगों की इस समस्या को लेकर संग्यान लेना चाहिए था उन्हें कहा कि इस संबंध में न्यायाले ने भी संग्यान लिया है और जल्द कूडे को हटाने के आदेश भी दिये हैं केवल सिंग पठानिया ने कहा कि वे अंतिम बार ग्यापन सौंप रहे है और इसके बाद भी कारवाई नहीं होती तो वे राश्ट्रिय ग्रीन ट्रिब्यूनल के समक्ष मामला उठाएंगे मेला मंडल को दिया था और यही नहीं मेला मंडल को यह चिठियां इन्होंने लिखी कि इन्होंने अस्वासन दिया लिए उसके बावजूद भी यह जो है सुदेड में आप अच्छे तरीके से देखते हैं किस तरीके एक तरफ तो स्वच्छता का वो प्राइज लेने जिले के इदिकारी जा रहे हैं और दूसरी तरफ सास लगती पंचाईत है और मैं कहता हूँ अगर कि मैं आपका जन्यवाद करना चाहूंगा आपने भी स्टाइट भी जिल की आज सुदेड में जो वहां के लोगों का मैं कहता हूँ रहन सैन है सिटी चैनल के लिए धरमशाला से नरिप जीत निपे की रिपोर्ट